दीपका विस्तार परियोजना के लिए अधिग्रहित ग्राम मलगांव में स्थित मंदिर को लेकर चल रहा विवाद गहराता जा रहा। खदान का मुहाना मंदिर तक पहुंच गया है, लेकिन यहां के ग्रामीण मंदिर को हटाने नहीं दे रहे। प्रबंधन पिछले एक साल से कोशिश कर रहा है कि अन्य स्थान पर मंदिर का निर्माण करा कोयला खदान का विस्तार कार्य बढ़ाया जाए। यहाँ के ग्रामीणों को मंदिर हटाए जाने की भनक लगने पर मंदिर के पास पहुंच गए और भजन कीर्तन करने लगे। दीपका परियोजना में इस वर्ष 40 मिलियन टन कोयले के उत्पादन का लक्ष्य है। इसके लिए मलगांव समेत आधा दर्जन से अधिक गांव की भूमि अधिग्रहित की गई है। मलगांव पूरी तरह से खाली हो चुका है, पर केवल एक मंदिर शेष रह गया है। इसे लेकर पिछले एक साल से गतिरोध बना हुआ है। खदान के बीच में मंदिर होने की वजह से आने वाले समय में उत्खनन कार्य पूरी तरह बंद हो जाएगा। इसकी चिंता SECL प्रबंधन को अभी से सता रही। ग्रामीण व अधिकारियों के बीच कई बार वार्ता हो चुकी है, पर कोई हल अब तक नहीं निकल सका है। भूविस्थापितों का कहना है कि बिना सहमति के प्रबंधन मंदिर तोड़ने का प्रयास कर रही है। आस्था का हवाला देते हुए भूविस्थापित कर रहे हैं कि जब तक अन्य स्थान पर मंदिर का निर्माण प्राण प्रतिष्ठा नहीं किया जाएगा, तब तक मंदिर वही रहेगा। खुशहाल जायसवाल व उनकी पत्नी प्रीति जायसवाल ने मंदिर तोड़ने के लिए जबरदस्ती करते हुए आत्मदाह करने की चेतावनी दी है। उनका कहना है कि पुश्तैनी और 100 साल पुराने तालाब को रात के अंधेरे में तोड़ने के बाद अब 50 साल पुराने मंदिर को भी ढहाने की तैयारी की जा रही है। दंपत्ति ने कहा है कि मंदिर को जबरदस्ती तोड़ना है तो उन्हें इच्छा मृत्यु की इजाजत दी जाए।
यहाँ पे हम लोग का जो SECL में बहुत सारे लंबित मामले हैं, हमारे ही नहीं गांव वालों का भी बहुत सारा जो है मतलब उनका काम काफ़ी सारा लंबित पड़ा हुआ है। काफ़ी लंबे समय से कोई सुनवाई नहीं हो रही है SECL की तरफ से। नौकरी है, मुआवजा है, बसाहट है, इन सारी समस्याओं को लेकर के हम लोग यहाँ बैठे हैं। और हमारे जो ये पुरखों का एक मंदिर है, ये बहुत पुराना मंदिर है, इसमें हमारी आस्था और धर्म से हम जुड़े हुए हैं उससे। और इसको भी तोड़ने के लिए हमको बार बार बोला जा रहा है कि धमकी मिल रही है हमको कि इसको आपको तोड़ना पड़ेगा और इसको भगवान को अपने घर में अभी रखिए। तो हम लोग इन सब चीज़ों को स्वीकार नहीं करना चाह रहे हैं।
इनकी जो पुश्तैनी तालाब को तोड़ा गया और प्राचीन यहाँ पे जो मंदिर है उसको तोड़ने के लिए भी मतलब दबाव उनके ऊपर बनाई जा रही है।
और इसका मुख्य कारण है SECL प्रबंधन की जो हठधर्मिता और तानाशाही नीति के कारण से लोग प्रताड़ित हैं और उसके खिलाफ में वो लड़ रहे हैं। हमारा ये मांग रहा है कि लगभग 35 साल पहले की जो रोजगार बसाहट मुआवजा का जो प्रकरण बचा हुआ है उसको भी SECL प्रबंधन आज तक पूरा नहीं कर पाई है, नियमों का हवाला देके। इसी तरीके से अभी जो नए अधिग्रहण हो रहे हैं उन क्षेत्रों को भी जबरिया उनके रोजगार बसाहट मुआवजा का जो प्रकरण का हल किए बगैर उनको उनके गांव से बेदखल करने की जो योजना पे काम कर रहे हैं, लोगों का उसमें विरोध है, लोगों को बसाहट नहीं मिल रही है और उनके देव स्थान, उनके मंदिर, उनके तमाम जो सांस्कृतिक धरोहर हैं उसको भी ख़त्म कर दिया जा रहा है। तो इससे शासन और प्रशासन के अधिकारियों को भी समझना चाहिए कि ऐसे चीज़ों पे सहानुभूतिपूर्वक विचार किया जाए और उनकी जो जायज़ मांग है उन जायज़ मांगों को पूरा करें।
MEDIA4SUPPORT के लिए राजेश साहू की रिपोर्ट।